हेलो दोस्तों, welcome back to new video. Friends, इस video में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके फ़ोन में भी ये चार्जिंग का स्पीड बहुत ही स्लो है, यानी कि आप जब भी फ़ोन को चार्ज करते हो तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है फ़ोन को चार्ज करने में, तो आज की इस video में मैं आपको ऐसे सेटिंग्स बताऊंगा जिसको करने के बाद आपका फ़ोन चार्ज होने में बहुत ही कम समय लेगा और आपका फ़ोन बहुत ही फास्ट चार्ज होगा। तो क्या सेटिंग करना है, किस तरह से करना है, सब कुछ आपको इस video में बताएंगे। और यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ tecno and infinix phone के लिए, tecno and infinix phone में ये ट्रिक बहुत ही ज़्यादा वर्क करता है। अगर आपका कोई और कंपनी का भी फ़ोन है तो उसमें भी आप इस सेटिंग को कर सकते हैं, बस आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, डेवलपर ऑप्शन के सेटिंग्स में जाकर मैं आपको कुछ सेटिंग्स बताऊंगा जिससे कि आप अपने फ़ोन की बैटरी को बहुत ही ज़्यादा फास्ट चार्ज कर सकते हो। फर्स्ट आपको सेटिंग को करना है और उसके बाद अपने फ़ोन को चार्जिंग में कनेक्ट करना और आप खुद देख लेना कि आपका फ़ोन बहुत ही ज़्यादा फास्ट चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नहीं होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों, इस सेटिंग को करने के लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर देना है। जैसा कि मैंने आपको बताया, tecno infinix के फ़ोन में आप इस सेटिंग को कर सकते हैं क्योंकि इन दोनों फ़ोन में आपको सेटिंग्स ज़्यादातर सेम तरीके से मिल जाएंगे और इन फ़ोन में ये जो सेटिंग्स है ज़्यादातर सपोर्ट करते हैं, जैसे कि आपका फ़ोन बहुत ही ज़्यादा फास्ट चार्ज होता है। बस अदर फ़ोन में भी ये सेटिंग सपोर्ट करेगा या नहीं इसकी गारंटी नहीं है, क्योंकि आप इसको करके चेक कर लेना। तो यहाँ पर आने के बाद आपको नीचे की तरफ आना है, सिस्टम के ऑप्शन आपको दिखेंगे, यहाँ पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप सिस्टम के ऑप्शन पर आ जाएंगे, यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, जिसमें से आपको एक ऑप्शन यहाँ पर मिलेगा अबाउट फ़ोन का। आपको क्या करना है, यहाँ पर अबाउट फ़ोन के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना और जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक कर लेते हो उसके बाद आपको यहाँ पर एक बिल्ड नंबर देखने के लिए मिल जाएगा। बिल्ड नंबर पर आपको सात बार क्लिक करना है। यहाँ पर सात बार आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपको अपने फ़ोन का पैटर्न लॉक जो भी होगा यहाँ पर दे देना है और उसके बाद आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। तो इस तरह से आपको डेवलपर ऑप्शन इनेबल कर लेना है। अगर आपके फ़ोन में पहले से इनेबल है तब तो बहुत ही अच्छी बात है, अगर नहीं है तो इस तरह से आप डेवलपर डेवलपर ऑप्शन इनेबल कर सकते हो। अगर आपको इस तरह से डेवलपर ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो आप यहाँ से सर्च बार में आकर भी बिल्ड नंबर सर्च कर लेना और उस पर सात बार टैप करके अपने फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन को इनेबल कर लेना। और जैसे ही आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाए उसके बाद आपको वापस से आना है यहाँ पर सिस्टम के ऑप्शन पर, और यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर एक डेवलपर ऑप्शन शो कर जाएगा, यहाँ पर क्लिक करके आपको ओपन कर लेना है। अब गाइस, अगर आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इस तरह से शो नहीं करे तो आपको पिछले बार ट्रिक की तरह आप जाकर सर्च बार में सर्च कर लेना डेवलपर ऑप्शन, वहाँ पर आपको डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा और आप इस सेटिंग को यहाँ से आ जाना डेवलपर ऑप्शन में, और डेवलपर ऑप्शन आपका हमेशा ऑन होना चाहिए। उसके बाद आपको यहाँ पर आना है और यहाँ से अब हम बात करते हैं कि चार्जिंग स्पीड को बढ़ाने के लिए किन सेटिंग्स को करना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पर आप नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे थोड़ा सा तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा यूएसबी डेबगिंग, इस तरह से एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, इसको आपको ऑन कर देना है। यहाँ पर आप ओके के ऑप्शन पर क्लिक कर देना और इसे ऑन कर देना। जब भी आप अपने फ़ोन को चार्ज में लगाते हो तो वहाँ पर बार बार डिस्कनेक्ट कनेक्ट का जो ऑप्शन आता है वो नहीं आएगा और आपका फ़ोन बहुत ही ज़्यादा फास्ट चार्ज होगा। तो इसको आपको हमेशा ही ऑन कर देना है अपने फ़ोन में। तो यहाँ से आपको कर देना है फास्ट सेटिंग, जो कि आपको यहाँ से कर देना है डेवलपर ऑप्शन में। और यहाँ से अब आपको नीचे की तरफ जाना है। यहाँ से आप नीचे की तरफ जाएंगे, स्क्रॉल करेंगे, बहुत ही ज़्यादा नीचे जाना होगा आपको यहाँ से। तो हम यहाँ पर नीचे की तरफ जाते हैं तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन और देखने के लिए मिलेगा, force four X M S A A, इस तरह के ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेंगे। आप यहाँ पर देख सकते हो, इसको आपको इनेबल कर देना है।
इसको इनेबल कर देंगे तो आपका फ़ोन है बहुत ही ज़्यादा फास्ट चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगा। इसको आपको हमेशा अपने फ़ोन में ऑन कर देना है और यहाँ पर यह सेटिंग कर देते हो तो आपका दूसरा सेटिंग यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन में कंप्लीट हो जाता है। आपको force four X M S A A को ऑन कर देना है अपने फ़ोन में और यहीं पर आप इसको ऑन करने के बाद थोड़ा सा और स्लाइड करेंगे ऊपर की तरफ तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा don't keep activities. Don't keep activities को अपने फ़ोन में इनेबल कर देना है, क्योंकि इसको इनेबल कर देंगे तो आपके फ़ोन में कोई भी एक्टिविटी नहीं होगा चार्जिंग के टाइम, तो जिससे कि आपका फ़ोन बहुत ही ज़्यादा फास्ट चार्ज होगा। जब कोई एक्टिविटी नहीं होगी तो आपका फ़ोन का बैटरी बहुत ज़्यादा फ्री होगा और इस कंडीशन में आपका फ़ोन बहुत ही ज़्यादा फास्ट चार्ज होगा। तो इसको आपको इनेबल कर देना है। तो यहाँ से हमारा तीसरा ऑप्शन कंप्लीट होता है। तीसरा सेटिंग हम यहाँ से कंप्लीट कर लेते हैं और इसी के नीचे आपको एक और सेटिंग मिलता है जो कि लास्ट सेटिंग है, जो कि हमारे फ़ोन का लास्ट सेटिंग है। इसको हम करने वाले हैं। यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। अब गाइस यहाँ पर देख सकते हो ये जो बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट है, इसको जब आप फ़ोन को यूज़ करने के बाद भी अपने फ़ोन को रख देते हो और सोचते हो कि अब हम अपने फ़ोन में कुछ भी यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो हमारा जो फ़ोन है यहाँ पर एकदम ऑफ है, यहाँ पर कुछ भी यूज़ नहीं हो रहा है। बट आपके बैकग्राउंड में बहुत सारे ऐप्स रन कर रहे होते हैं जिसको हम बोलते हैं बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट। यहाँ पर बैकग्राउंड में आपको एप्लीकेशन चलते रहते हैं, जैसे कि आपके फ़ोन की बैटरी ज़्यादा यूज़ होने लगती है और आपको पता ही होगा कि जब आपका फ़ोन का बैटरी यूज़ हो रहा है उस टाइम अगर आप बैटरी को चार्ज करते हो तो आपका चार्जिंग भी अच्छे से नहीं होगा और बैटरी भी आपका ड्रेन होने लगता है। तो इस कंडीशन में आपको यहाँ पर क्लिक करना है और इसको यहाँ पर नो बैकग्राउंड प्रोसेस इस पर क्लिक कर देना है या फिर एट मोस्ट वन प्रोसेस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर मैं तो नो बैकग्राउंड प्रोसेस पर क्लिक कर दूंगा और इस तरह से आपको भी कर लेना है और इतना सेटिंग आप कर लेंगे। उसके बाद आपकी फ़ोन की बैटरी को चार्ज करेंगे तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा फास्ट चार्ज होना स्टार्ट हो जाएगी। तो इन सेटिंग्स को आप भी अपने फ़ोन में अप्लाई कीजिए और चेक कीजिए कि आपका फ़ोन का बैटरी बहुत ज़्यादा फास्ट चार्ज हो रहा है या फिर नहीं। आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नहीं होंगे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में।